बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Tehzeeb ul Islam Studio में आप सबका वेलकम है। इस चैनल में हम Ahlulbayt अलैहिमुस्सलाम के सिखाए हुए रोज़मर्रा के आदाब सिंपल और एनिमेटेड वीडियो से बताएंगे। आज हम बात करेंगे eid e ghadeer की। सबसे पहले सब शिया हैदर कर्रार को eid e ghadeer की बहुत बहुत मुबारकी। इस वीडियो में हम आपको दो बातें बताएंगे। पहली कि eid e ghadeer क्या है और दूसरी eid e ghadeer में हमें क्या-क्या करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम मम्मा। अरे वाह, क्या बात है, आपने केक बनाया है। लेकिन मम्मा, मेरा बर्थडे तो नेक्स्ट मंथ है।
वालेकुम अस्सलाम मम्मा की जान, ये केक तुम्हारे बर्थडे का नहीं, कल आने वाली ईद का है।
ईद? बट मम्मा, रमजान ईद और बकरी ईद दोनों हो गई, अब कौन सी ईद है मम्मा?
कल अठारह ज़िलहज है, इसे eid e ghadeer कहा जाता है।
eid e ghadeer? ये कौन सी ईद है मम्मा?
हाँ मेरे लगते जिगर, eid e ghadeer अल्लाह की सबसे बड़ी ईद है।
अल्लाह की सबसे बड़ी ईद? ऐसा क्या हुआ था मम्मा?
ये वाकया 18 ज़िलहज 10 ए एच यानी 10 आफ्टर हिजरत में हुआ था, जब हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना आखिरी हज मुकम्मल करके तकरीबन 1 लाख मुसलमानों के साथ मक्का के करीब ghadeer e qum नामी जगह पर पहुँचे। तब सूरह माइदा आयत नंबर 67 नाजिल हुई, जिसमें rasul e khuda सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से एक पैगाम देने को कहा गया।
मम्मा, मुझे ये आयत नंबर कभी भी याद नहीं रहती, मैं कैसे याद रखूं मम्मा?
और मेरा बच्चा, मैं तुमको एक आसान तरीका बताती हूँ। ये जो आयत नाजिल हुई थी वो सूरह माइदा यानी फिफ्थ सूरा और 67 आयत थी। अब मुझको बताओ, 5 के बाद क्या आता है?
सिक्स, राइट? और सिक्स के बाद क्या आता है? सेवन। तो याद रखने के लिए कितना आसान है, फाइव सिक्स सेवन, यानी फिफ्थ सूरा एंड आयत six seven, that is sixty seven. समझा मेरा बच्चा?
अरे वाह, ये तो कितना आसान है। मैं अभी कभी नहीं भूलूंगा, हमेशा याद रहेगा। फाइव सिक्स सेवन, फिफ्थ सूरा सिक्सटी सेवन आयत। फिर इसके बाद क्या हुआ था मम्मा?
फिर हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब लोगों को वहाँ पर रुकने को कहा और कहा कि जो आगे चले गए हैं उन्हें पीछे बुलाया जाए और पीछे वालों को तेज़ी से आने को कहा, सो that वो एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट कर सके।
अनाउंसमेंट? कौन सा अनाउंसमेंट? हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सा अनाउंसमेंट किया मम्मा?
फिर पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर चढ़कर सवाल पूछा कि क्या मैं मोमिनों पर उनसे ज़्यादा हक नहीं रखता हूँ? तब सब लोगों ने कहा कि वो उन पर पूरा हक रखते हैं। तब rasul e khuda सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन कहा, मन कुंतो मौला हो फहाज़ा अलीउन मौला, मतलब मैं जिस जिसका मौला हूँ उस उसके अली मौला है। इसीलिए हम इस दिन को ईद की तरह सेलिब्रेट करते हैं।
अच्छा, इसलिए इसको eid-e-Ghadeer कहा जाता है। अब मुझको हमेशा याद रहेगा मम्मा।
मम्मा की जान, इसको eid e vilayat और eid e akbar भी कहते हैं।
मम्मा, तो हमें ये eid-e-Ghadeer के दिन क्या करना चाहिए? क्या मुझको ईदी मिलेगी मम्मा?
हाँ हाँ, तुमको ईदी मिलेगी भी और ईदी देनी भी होगी।
मगर मैं तो कितना छोटा हूँ, मैं किसको ईदी दूँ?
जब तुमको कोई ईदी देता है या कोई गिफ्ट देता है तो तुम कितने खुश हो जाते हो। यस या नो? बोलो मेरे जान।
हाँ, मैं तो बहुत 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 खुश हो जाता हूँ जब मुझे कोई भी ईदी देता है या गिफ्ट देता है मम्मा।
eid-e-Ghadeer के दिन एक दूसरे को खुश करने का बहुत सवाब है। हमारे इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि eid-e-Ghadeer के रोज़ एक दूसरे के साथ हाथ मिलाओ और एक दूसरे को तोहफे दो।
ठीक है मम्मा, कल मैं भी अब्बास भाईजान को गिफ्ट दूंगा। और मम्मा, क्या आपने भी केक ईद के लिए बनाया है?
हाँ बेटा, कल बहुत सारे लोग इफ्तारी के लिए आने वाले हैं और जश्न भी है, तो इसलिए केक बनाया है।
लेकिन मम्मा, माह रमज़ान तो ख़त्म हो गया, फिर रोज़ा और इफ्तारी, मैं कुछ समझा नहीं मम्मा।
eid-e-Ghadeer को रोज़े रखने का बहुत सवाब है। हमारे छठे इमाम इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि eid-e-Ghadeer के दिन रोज़े का सवाब ऐसा है कि इंसान पूरी दुनिया की ज़िंदगी बसर करे और उससे हर वक्त रोज़ा रखे का सवाब मिलेगा।
अरे वाह, तो कल मैं भी रोज़ा रखूँगा। मम्मा, क्या आप मुझे परमिशन देंगे रोज़ा रखने की?
हाँ बिल्कुल मम्मा की जान, तुम रोज़ा रख सकते हो और तुमको मेरी तरफ से दो गिफ्ट्स, एक eid-e-Ghadeer का गिफ्ट और दूसरा रोज़ा रखने के लिए गिफ्ट।
याहू, मुझको दो दो गिफ्ट्स मिलेंगे। थैंक यू मम्मा। मम्मा, कल क्या अब्बास भाईजान भी घर पे आने वाले हैं?
हाँ बेटा, कल अब्बास भाईजान, आमिना फूफो, ज़ैनब दीदी, ये सब लोग इफ्तारी के लिए आने वाले हैं, क्योंकि हमारे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि eid-e-Ghadeer के दिन हमें ख़ास रिश्तेदारों से मिलने को कहा है। तो मैंने अपने तमाम करीबी रिश्तेदारों को इफ्तारी की दावत दे दी, सो दैट इफ्तारी का सवाब भी मिल जाए और सिले रहम भी हो जाए।
अरे वाह, कल तो बड़ा मज़ा आएगा सबको मिलकर और सबके साथ खेलकर।
कल बहुत सारे लोग आएंगे तो वक्त ही नहीं मिलेगा, तो क्या तुम मुझको बलून्स और लाइट्स लगाने में मेरी मदद करोगे ताकि लगे कि शिया की सबसे बड़ी ईद है?
हाँ मम्मा, मैं आपको बलून्स ब्लो करके देता हूँ।
थैंक यू मम्मा की जान। और सुनो बेटा, मैंने तुम्हारे कबर्ड में तुम्हारे लिए न्यू जीन्स और टी शर्ट ला के रखा है। तुम कल नए कपड़े पहनना, ठीक है?
वाह मम्मा, आप तो मेरी फेवरेट हो। थैंक यू मम्मा नए कपड़ों के लिए। Thank you so much.
Welcome बेटा। मगर ये कपड़े तुम पहले eid e ghadeer का गुस्ल करना, फिर ही पहनना, और कल परफ्यूम लगाने बिल्कुल नहीं भूलना। मैं तुमको एक परफ्यूम की बॉटल दूंगी, तो तुम सब मेहमानों को कल परफ्यूम लगाना, ठीक है?
जी मम्मा, कल मैं सबको परफ्यूम लगाऊंगा। और हम कल क्या क्या करने वाले हैं मम्मा?
कल सबसे पहला हम ज़ियारत eid e ghadeer पढ़ेंगे, फिर हमारे वक्त के इमाम को याद करेंगे दुआए नुदबा पढ़कर, और उनकी सलामती के लिए दुआ करेंगे, सदका निकालेंगे। हमको हमेशा हमारे वक्त के इमाम को याद करना चाहिए, चाहे वो खुशी का दिन हो या गम का दिन हो। बस अब imam e zamana का ज़हूर हो जाए, ये रोज़ रोज़ का किस्सा तमाम हो जाए। ya aba swaleh mahdi यब्न ज़हरा अदरिकनी।
मम्मा, मैं भी दुआ करूँगा कि हमारे imam e zamana जल्द से जल्द आ जाए। क्या मैं eid e ghadeer के दिन भी imam e zamana का सदका निकाल सकता हूँ?
हाँ, imam e zamana के लिए रोज़ सदका निकालना चाहिए और eid e ghadeer के दिन तो और ज़्यादा निकालना चाहिए। अच्छा मेहदी जान, जो भी आज तुमको मैंने सिखाया, क्या तुम कल सब लोगों के सामने वो बोल सकोगे?
हाँ हाँ, ज़रूर बोलूँगा, क्यों नहीं।
चलो तो अब मैं तुमको एक के बाद एक क्वेश्चन पूछूंगी, तुम उसका आंसर देना, ठीक है? सो पहला क्वेश्चन, eid e ghadeer कौन सी डेट को हुई थी? मुझे उसकी पूरी डेट बताओ।
18 ज़िलहज 10 AH। सही है ना मम्मा?
एहसन, माशाअल्लाह। दूसरा क्वेश्चन, जब हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ghadeer e qum के मैदान में पहुँचे तो कौन सी आयत नाजिल हुई थी जो मैंने तुमको बताया?
हाँ मुझे याद है। सिक्स सेवन एट नहीं नहीं नहीं। फाइव सिक्स सेवन हाँ मम्मा। फाइव सूरा मतलब फिफ्थ सूरा और आयत सिक्स सेवन मतलब सिक्सटी सेवन। सूरा फाइव आयत सिक्सटी सेवन। सही है ना मम्मा?
वेरी गुड माशाल्लाह। और उस आयत में क्या कहा गया था मेहदी जान?
हाँ उसमें इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट करने को कहा गया था हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को।
और वो इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट क्या था मेहदी जान?
हाँ मम्मा, मुझको याद है। मन कुंतो मौला हो फहाजा अली मौला। इसका मतलब मैं जिस जिसका मौला हूँ उस उसके अली मौला। सही है ना मम्मा?
बिल्कुल सही है। अल्लाह सुबहाना व तआला सब शिया ने हैदर कर्रार को जो ये नारा बोलते हैं उन सब को सलामत रखे और सबको बला आफत से निजात दिलाए। आमीन सुम्मा आमीन। सलवात।